Hello viewers, welcome to my channel. आज हम बात करेंगे कि स्कूल जाने से पहले बच्चों को कौन से पांच ऐसे काम हैं, ऐसे एटिकेट्स हैं जो हमें सिखाने चाहिए। सबसे पहला है हमारा हैंडशेक का, कि हमें बच्चे को हैंडशेक करना सिखाना चाहिए कि अपने से साथ वाले बच्चों से कैसे हैंडशेक करें और जो अपने से बड़े हैं उनके साथ किस तरीके से हैंडशेक करें। हैंडशेक करने से एक बहुत ही अच्छा अमल होता है कि जो आपके दिलों में जो मोहब्बत है वो बढ़ जाती है एक दूसरे के लिए। तो ये बच्चों को एक प्रैक्टिस कराई जाती है, हैंडशेक कराया जाता है। कभी भी बच्चों में लड़ाई ना हो इसलिए भी कराया जाता है और बच्चे आपस में घुल मिल कर रहे इसलिए भी होता है। हैंडशेक करने का तरीका बच्चे को ज़रूर सिखाएं कि कभी भी आप टू फिंगर्स या फोर फिंगर्स ना दें, हमेशा पूरी पांच उंगलियां दें, ऐसे हैंडशेक करने के लिए दें और राइट हैंड दें अपना, और कभी भी लेफ़्ट हैंड आगे ना करें। अमूमन क्या होता है कि छोटे बच्चे अपना लेफ़्ट हैंड आगे करते हैं हैंडशेक करने के लिए, क्योंकि मेरे बच्चे करते हैं इसलिए मैं बता सकती हूँ। मेरी जब छोटे बच्चे थे तो वो हमेशा लेफ़्ट ही आगे करते थे और मेरी अभी भी जो सबसे छोटी बेटी है वो ऐसी करती है कि लेफ़्ट ही आगे करती है, कभी भी एकदम राइट आगे नहीं करती है। तो मैं आपको बता सकती हूँ इस चीज़ के लिए कि बच्चे को एक चीज़ सिखाएं कि आपको एक अपना राइट हैंड आगे करना है और पांचों उंगलियाँ ऐसे होनी चाहिए, आपका हैंड जो होना चाहिए ऐसे होना चाहिए। और जब आप हैंडशेक करेंगे ना ही बहुत ज़ोर से आपको हैंड को पकड़ना है और ना ही बहुत ढीला रखना है, ठीक है, ना ही बहुत ढीला होना चाहिए और ना ही बहुत ज़ोर से पकड़ना है। दूसरी बात ये, जब आप हैंडशेक कर रहे हैं, ये आप अपने साथ वाले बच्चों के साथ इस तरीके से हैंडशेक कर सकते हैं, लेकिन जब बात आती है कि बड़ों के साथ किस तरीके से हैंडशेक करें, अगर आपकी तरफ कोई हाथ बढ़ाता है तो आपको क्या करना है, आपको किस तरीके से हैंडशेक करना है अपने बड़ों के साथ, आपको अपने दोनों हाथ आगे बढ़ाने हैं। इससे क्या होता है, हम एक इज़्ज़त दे रहे हैं अपने से बड़ों को। ये हमारे एटिकेट्स को शो करता है कि हमारे पेरेंट्स ने हमें क्या सिखाया है और क्या नहीं सिखाया है। तो ये छोटी छोटी चीज़ें हैं जिससे आपकी एटिकेट्स पता चलता है कि आपके पेरेंट्स में आपकी पेरेंटिंग किस तरीके से हुई है, ठीक है, आपकी परवरिश किस तरीके से की गई है, आपकी तरबियत किस तरीके की दी गई है आपको, ठीक है। ये छोटे छोटे स्टेप्स हैं जिनको आप फॉलो करना है, आपके बच्चे, अपने बच्चे को सिखाना है, अपने बच्चे के अंदर ये सब चीज़ें डालनी है। हमारा दूसरा स्टेप है सेल्फ डिपेंडेंस। बच्चे को सेल्फ डिपेंडेंट बनाना है। अब सेल्फ डिपेंडेंट से यहाँ पर क्या मुराद है, यहाँ पर है जैसे कि आपने देखा होगा बच्चे जब यूनिफॉर्म पहनते हैं तो पेरेंट्स क्या करते हैं कि खुद से पहनाना शुरू कर देते हैं, लेसिस खुद से बांधते हैं, उनका बैग खुद से लगाते हैं, ठीक है, और उनका कोम करते हैं। मैं अगर फ्रैंकली स्पीकिंग, मैं अपने बच्चों की तारीफ़ नहीं करूँगी ना अपनी तारीफ़ करूँगी, मैंने अपने बच्चों में शुरू से ही ये बात डाली है कि आपको अपने आप से करना है, मम्मा नहीं कर सकती। उसका रीज़न मेरे साथ ये था क्योंकि मेरे बच्चे बहुत जल्दी जल्दी हुए हैं, तो मुझे इतना टाइम नहीं मिलता था कि मैं एक को करने के बाद दूसरे को जल्दी से कवर कर लूँ, क्योंकि आप ये देखिए मेरी दोनों, दो बच्चों में डेढ़ साल का डिफरेंस है, डेढ़ से पौने दो साल का। तो ज़्यादातर ये होता था कि जब मैं उसको स्कूल के लिए भेज रही होती थी तो छोटी वाली बेटी उठ जाती थी। अब उस टाइम पे मैं उसको देखूँ छोटे बच्चे को या मैं बड़े बच्चे को तैयार करूँ, मेरे लिए बहुत मुश्किल हो जाता था। तो मैंने क्या किया, मैंने बड़े बच्चे को अपने सेल्फ डिपेंडेंट होना सिखाया, उसको यूनिफॉर्म पहनने सिखाई। मैंने कहा आप खुद से कोशिश करें, मम्मा नहीं हो रहा है। शुरू में एक हफ़्ते तक रोई है वो, ठीक है, कि नहीं हो रहा है। तो मैंने मैं उसको समझाती थी बेटा धीरे धीरे करिए, आप करेंगे तो हो जाएगा। मैंने हमेशा एक बात अपने बच्चों के दिमाग में डाली है, जब तक आप कोशिश नहीं करोगे तब तक कभी भी कुछ नहीं होगा। हमेशा हमें कोशिश करते रहना चाहिए और आगे का फ़ैसला ऊपर वाले के ऊपर छोड़ देना चाहिए। ये बात मैंने हमेशा अपने बच्चों में डाली है। और एक कहावत मैंने हमेशा उनको याद कराई है, practice makes a man perfect. तो अगर उनसे कोई काम नहीं भी होता था ना तो मैं उनसे बोलती थी प्रैक्टिस मेक्स अ मैन, तो वो बोलते थे परफेक्ट, तो वो खुद से कर देते थे। मतलब ये छोटी छोटी सी पॉजिटिव चीज़ें होती हैं जिनसे बच्चा मोटिवेट होता है। आप भी इस तरीके से प्रोवर्ब्स अगर आप यूज़ करेंगे अपने बच्चों के साथ, मैं हंड्रेड परसेंट बोल सकती हूँ कि आपका बच्चा सेल्फ डिपेंडेंट हो जाएगा। उसको टाइम लगेगा, ज़्यादा से ज़्यादा पंद्रह दिन, इससे ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। मेरी बच्ची फ़र्स्ट क्लास में है और आप यकीन नहीं करेंगे, from the starting of first class मैंने उसको टाइम टेबल लगाना सिखाया, तरीका बताया किस तरीके से टाइम टेबल लगता है, और अब वो रात में सोने से पहले अपना टाइम टेबल खुद लगाती है। और सेम मैंने नर्सरी में है मेरी एक बेटी बीच वाली, उसको मैंने ऐसे ही किया, उसको मैंने सब कुछ करना सिखाया, उसको यूनिफॉर्म, मैं उनको कहती हूँ रात में सोने से पहले अपने uniform, school shoes, school bag, एक एक चीज़ आपकी एक जगह होनी चाहिए ताकि आपको सुबह में तैयार होने में बिल्कुल भी टाइम वेस्ट ना हो और आपको बिल्कुल भी टाइम ना लगे। और आप यकीन नहीं करेंगे, इस बात के लिए मैं अपने बच्चों को बहुत शाबाशी देती हूँ और वो इस चीज़ के लिए रेगुलरली अपडेट रहते हैं और रेगुलरली अपने आप को तैयार रखते हैं कि हमें सोने से पहले ये सब चीज़ें करनी है, अपना टाइम टेबल भी लगाना है, अपने बुक्स भी रखनी है और अपने यूनिफॉर्म भी रखनी है, अपने स्कूल शूज़ रखने हैं, सब करके रेडी करके तब आकर लेटती हैं और सोने से पहले ब्रश ज़रूर करती हैं। ये बहुत छोटी छोटी चीज़ें हैं जिससे बच्चा सेल्फ डिपेंडेंट होता है, ठीक है। आप ये अपनाइए, एक रूटीन बनाइए, फिर देखिएगा आपके बच्चे में बहुत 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 ज़्यादा आप डिफरेंस देखेंगी कि पहले क्या था मेरा बच्चा और अब क्या हो गया है। थर्ड हमारा पॉइंट है कि हमें बच्चे को क्या सिखाना चाहिए। Thank you, please and sorry.
देखिए, ज़्यादातर क्या होता है, बच्चा गलती करता है तो हम घर में भी कहते हैं, सॉरी कहिए सॉरी कहिए तो बच्चा सॉरी कह देता है। लेकिन सॉरी का मतलब क्या होता है उसे पता नहीं है, ठीक है? उसे तो ये लगता है मैं कोई भी गलती करता हूँ, मैं सॉरी कह देता हूँ और वो मुझे सॉरी भी कह देती है, फिर मैं दोबारा गलती वही करता हूँ, फिर से सॉरी कह देता हूँ। नहीं, आपको मतलब बताना है बच्चे को कि सॉरी का मतलब ये होता है कि अगर आपने वो गलती एक बार कर दी है और आपने उसके लिए सॉरी कहा है, सॉरी का मतलब आप माफ़ी मांग रहे हैं कि आप वो गलती दोबारा नहीं करेंगे, तो दोबारा अगर आपने वो गलती की तो वो आपकी माफ़ नहीं की जाएगी। हर चीज़ का एक मीनिंग उनको डिस्क्राइब कीजिए, हर चीज़ उनको समझाइए, एक लॉजिकल आंसर दीजिए। बच्चे जब छोटे होते हैं तो उनके दिमाग में बहुत सारे क्वेश्चंस चल रहे होते हैं, बहुत सारे क्वेश्चंस चल रहे होते हैं कि कौन सा काम ऐसा क्यों हो रहा है, ऐसे कैसे हो रहा है। तो आप उन क्वेश्चंस के आंसर दीजिए और पॉजिटिव आंसर दीजिए। यकीन मानिए बच्चे बहुत अच्छे से समझेंगे। अगर आप झल्ला कर उन्हें कह देंगे ये ऐसे ही होता है, इसको ऐसे ही रहने दो, तुम इतना सवाल क्यों पूछते हो, चले जाओ, तुम ये कर लो, तुम टीवी देख लो, तुम मोबाइल में घुस लो, मतलब आप खुद बच्चे को अपने से दूर कर रहे हो और ख़ुद उसको मोटिवेट कर रहे हो कि आप टीवी देखो, मोबाइल में लगे रहो। आप खुद उसकी तरह उसको मोटिवेट कर रहे हो कि जाओ ये सब काम करो। तो हमें इस चीज़ से बचना है। हर चीज़ का मीनिंग बताना है, प्लीज़ का मीनिंग बताना है कि अगर आपको कोई चीज़ चाहिए तो आप प्लीज़ कहिए, please give me this one, give me that pen, please, हर चीज़ के लिए प्लीज़ कहिए। और अगर आपको वो चीज़ मिल जाती है तो उसके लिए थैंक यू कहिए। मैं घर में चॉकलेट्स प्रिपेयर करती हूँ, तो जब मैं चॉकलेट्स बनाती हूँ तो बच्चे का होता है ना कि हम भी पैकिंग करेंगे, हम भी, हमें भी दीजिए, हम भी खाएंगे। तो मैंने क्या कर रखा है, मैं बच्चों से पैक कराती हूँ, ठीक है, बहुत सफाई के साथ उनके हाथ धुलाकर और सब कुछ करके तब मैं बिठाती हूँ। उनको पता है कि अगर हमने थोड़ा सा भी इधर उधर टच किया तो मम्मा हमें बिल्कुल भी पैकिंग नहीं करने देंगी, तो बहुत ही तरीके से बैठ के पैक करती हैं। फिर उसके बाद उनको पता है कि जब हम पैक कर लेंगे तो हमें चॉकलेट मिलेगी ज़रूर, और ऐसा कभी नहीं होता है कि मैं उनको चॉकलेट ना दूँ, क्योंकि बन बनाती भी हूँ उनके लिए अलग से भी बनाती हूँ और जो सेल आउट होती है उनके लिए अलग से होता है, तो उसके लिए मतलब उनको रहता है कि हाँ हमें चॉकलेट्स मिलेंगी, लेकिन कभी भी ये नहीं करते कि हाँ मुझसे बग़ैर पूछे कभी खा रहे हों, ऐसा आज तक नहीं हुआ है, अल्लाह का शुक्र है। और क्योंकि मैंने उनको ये बता रखा है अगर आप मुझे बग़ैर बताए कोई भी चीज़ खाएंगे तो वो एक चोरी में शुमार हो जाएगा, मतलब आप चोरी कर रही हैं उस चीज़ के लिए। अब उनको चोरी का मतलब भी नहीं पता था कि चोरी क्या होती है, तो मैंने उस चीज़ का भी एक मतलब अच्छे से उनको समझाया कि क्या होती है। यकीन मानिए जब आप बच्चे को बहुत प्यार से अच्छे से बिठाकर हर एक चीज़ का मीनिंग बताते हैं ना, तो बच्चा उस चीज़ को बहुत अच्छा से समझता भी है और रिटेन भी रखता है अपने दिमाग में, उसके कॉन्शियस माइंड में रहती है वो बात, ठीक है। तो बच्चे को बहुत प्यार से उसको टैकल करना सीखिए, उसको समझाइए, उसके क्वेश्चंस के आंसर दीजिए, ठीक है। अब हमारा आता है फोर्थ पॉइंट, हमें क्या करना चाहिए? हमें बच्चों को माफ़ करना सिखाना चाहिए, फॉरगिविंग अदर्स, माफ़ करना सिखाना चाहिए और रिस्पॉन्सिबिलिटी को एक्सेप्ट करना सिखाना चाहिए।
मतलब कि जैसे कि अगर मैं आपको अपने बच्चों का ही एग्जांपल देती हूँ, मेरी जो बड़ी बेटी है वो फ़र्स्ट क्लास में है और जो बीच वाली बेटी है वो है नर्सरी क्लास में। तो अगर मुझे कोई काम करना होता है तो मैं सबसे छोटी बेटी मेरी डेढ़ दो साल की है तो मैं उसको कहती हूँ, भाई देखो आपको ना इनका ध्यान रखना है। मैं बड़ी बेटी को कह के जाती हूँ, आपको इनका ध्यान रखना है, इट्स योर रिस्पॉन्सिबिलिटी, आपको ये काम करना ही करना है, आपको उनका ध्यान रखना है, इतने मम्मा ये काम करके आती हैं। आप यकीन नहीं करेंगे, वो बच्ची उसका बहुत ध्यान रखती है और किसी भी तरह उसको ऐसा कोई काम नहीं करने देती जिससे उसको हार्म पहुँचे। जैसे कि होता है ना, बच्चे पेंसिल हाथ में ले लेते हैं और आँख में मार लेते हैं, या मतलब कोई भी ऐसा काम जिससे वो या फास्ट भागती है तो नीचे गिरकर सर में लगने की चोट, डर लगा रहता है, इन सब चीज़ों से वो बचा कर रखती है। और बैठकर, अगर मैं कहूँगी आपको बैठकर खेलना है तो बैठकर ही खेलती है और बहुत अच्छे से अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को निभाती है, बहुत अच्छे से करती है। तो मैं आपको ये बताना चाहती हूँ अपने बच्चों का एग्जाम्पल देके कि आप इस तरीके से अपने बच्चों को किस तरीके से आप रिस्पॉन्सिबल बना सकते हैं, या फिर आप यूनिफॉर्म रखने में या फिर बच्चों का बैग लगाने में एक रिस्पॉन्सिबिलिटी दे सकते हैं कि ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी, आपको ये सब काम करना ही करना है। ये भी एक रिस्पॉन्सिबल रिस्पॉन्सिबिलिटी का काम हो जाता है, या बच्चों को सिखा सकते हैं। फिर उसके बाद आता है कि हमें बच्चे को सिखाना है माफ़ करना, कि हमें किस तरीके से लोगों को माफ़ करना है ये सिखाना है। अब देखिए, जब बच्चा सॉरी कहता, कोई गलती करने के बाद सॉरी कहता है तो इसका मतलब ये है ना कि वो अपनी गलती के लिए पछता रहा है, ठीक है ना। तो हमें दूसरे बच्चे को भी ये सिखाना है कि देखो बेटा, वो सॉरी मांग रहा है ना, तो आपको उसको माफ़ कर देना है, माफ़ कर दीजिए उसको। तो इससे क्या होगा, जब बच्चे भाई बहन आपस में ही नहीं लड़ेंगे तो स्कूल से भी कोई कंप्लेन आपके पास नहीं आने वाली। अगर कभी ऐसा हो गया कि आपके स्कूल में ऐसे बच्चे के साथ कोई ऐसी कंडीशन आ गई कि बच्चे बहुत ज़्यादा लड़ाई हो रही है सब बच्चों में, तो जब आपका बच्चा एक रेस्पॉन्सिबल और फॉरगिविंग पर्सन होगा तो वो उस चीज़ को, मसले को वहीं के वहीं हल कर देगा और वो बात टीचर तक भी नहीं जाने देगा। ये एक ऐसी चीज़ मैं बता रही हूँ जिससे आपका बच्चा बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल, बहुत ज़्यादा इंडिपेंडेंट फील करेगा और बहुत अच्छा लगेगा। अब हमारा जो लास्ट पॉइंट है वो है आस्किंग क्वेश्चंस। बच्चे को कहो कि वो ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे। बच्चे वो होशियार कहलाए जाते हैं जो ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस पूछते हैं। अब आपने देखा होगा जो छोटे बच्चे होते हैं वो बहुत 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 सारे क्वेश्चंस पूछते हैं। मैं अपने बच्चों से रिलेट कर सकती हूँ क्योंकि मेरे जो छोटे बच्चे होते हैं, स्पेशली मैं अगर मैं फ़र्स्ट क्लास वाली बच्ची की बात करूँ अपनी, वो इतने ज़्यादा क्वेश्चंस पूछती है, हर चीज़ पर क्वेश्चन पूछती है।
लेकिन मैं उसको हर चीज़ समझाती हूँ। कुछ क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जो मुझे लगता है कि उसको थोड़ा रुक के पूछना चाहिए तो मैं उसको कहती हूँ, आप थोड़ी देर बैठिए, मैं अभी आती हूँ और मैं आपको समझाती हूँ। उसके लिए मैं उसके लिए थोड़ा सा टाइम लेती हूँ, क्योंकि मुझे ना थोड़ा मैनिपुलेट करना होता है कि किस तरीके से मैं उसे समझाऊँ। मुझे अपने माइंड में थोड़ा सा मैनिपुलेशन चाहिए होता है। तो मैं उसको बहुत सारे क्वेश्चंस जो उसके होते हैं, उन सब के आंसर देती हूँ। अब ज़्यादातर पेरेंट्स क्या करते हैं, झल्लाने लगते हैं। इतने क्वेश्चंस पूछती है, इतने क्वेश्चंस कहाँ से आते हैं, नहीं बताना है, मत करो इतने क्वेश्चंस अपने टीचर से पूछो, मुझसे क्यों पूछ रहे हो, अपने पापा से पूछो। इस तरीके से जब आप बच्चे के साथ रिएक्ट करेंगे तो वो भी झल्ला जाएगा, क्योंकि उसके दिमाग में बहुत उथल पुथल चल रही होती है। उस टाइम पे उसके जो क्वेश्चंस होते हैं ना, हमें उनको सुनना चाहिए और बहुत ही प्रोडक्टिव और अच्छा आंसर हम जब बच्चे को देंगे, बहुत ही लॉजिकल आंसर जब हम बच्चे को देंगे, बच्चा उस चीज़ को समझेगा। देखिए, आपको बच्चा अपना किस तरीके से उठाना है, वो सब बात आपके हाथ में है, ठीक है? और ये जो पांच बातें मैं आपको बता रही हूँ ना, ये पांचों बातें वो हैं जिससे आपके बच्चे की तरबियत का पता चलता है कि आपने अपने बच्चे को किस तरीके से रेज़ किया है, आपने किस तरीके से एटिकेट्स अपने बच्चे को सिखाए हैं। बच्चे जब क्वेश्चंस पूछते हैं, उनका लॉजिकल आंसर दीजिए, कभी भी मना मत करिए, ठीक है? उनको हमेशा समझाइए। अब सवाल ये उठता है कि हम जब बच्चे को ये सब चीज़ें किस तरीके से सिखा सकते हैं। ज़्यादातर बच्चों को स्टोरीज़ देखने का, सुनने का बहुत शौक़ होता है। मेरे बच्चे रात में स्टोरी सुनते हैं, मैं ही सुनाती हूँ, मैं उनको स्टोरी सुनाती हूँ। और ज़्यादातर मैं क्या करती हूँ, अब तक तो मैं ऐसे करती आई हूँ, जैसे कि मेरी बच्ची का बीच में ऐसा हो गया था, उसका ना पढ़ाई में बिल्कुल भी दिल नहीं लग रहा था, वो बहुत ज़्यादा ऊब गई थी। जब बच्चा काफ़ी टाइम तक घर से बाहर नहीं निकलता, मतलब ये है कि गैदरिंग में नहीं जाता और बहुत ज़्यादा इंजॉयमेंट नहीं करता, तो वो बोर हो जाता है। हम भी हो जाते हैं बोर, तो वो तो बच्चा है। तो फिर मैंने क्या किया, मैंने उसको स्टोरीज़ सुनानी शुरू की और वो सारी स्टोरीज़ ना मोरल स्टोरीज़ होती थी। मैं उसी के ऊपर लेकर अपनी स्टोरीज़ सुनाती थी कि एक प्रिंस था, एक प्रिंसेस, सॉरी, एक किंग था, एक क्वीन थी, उसकी थ्री प्रिंसेस थी, क्योंकि मेरी तीन बेटियाँ हैं तो मैंने उनको प्रिंसेस बोलती हूँ, तो मैं उन्हीं के ऊपर, प्रिंसेस के ऊपर मैंने स्टोरी सुनाई। और यकीन मानिए वो बहुत अच्छे से रिलेट कर पा रही थी कि मम्मा ये, मतलब वो बीच बीच में आंसर कर रही थी कि मम्मा वो मेरी तरह थी, मम्मा वो मेरी तरह थी, ऐसे कर रही थी, अच्छा मैं भी तो ऐसे नहीं कर रही हूँ। तो जब ये चीज़ वो समझ पा रही थी कि ये जो स्टोरी है ये मुझसे कहीं ना कहीं रिलेट हो रही है, तो वो बहुत अच्छे से इस बात को समझी। और जब मैंने इस चीज़ का मोरल बताया कि मोरल ऑफ द स्टोरी क्या है, कि हमें किस तरीके से पढ़ाई करनी चाहिए, हमें कभी भी कोई भी गैप नहीं देना चाहिए, जब मैंने पूरी स्टोरी सुनाई उसको, यकीन मानिए अगले दिन से <laughs> वो खुद पढ़ने बैठ गई और उसने कोई भी गैप नहीं लिया पढ़ाई में, और ना ही मुझसे ये कहा कि आज मैं नहीं पढ़ूंगी, ठीक है।
अगर ये आप पांच एटिकेट्स बच्चे को डायरेक्टली नहीं सिखा सकते तो आप स्टोरीज़ के थ्रू अपने आप स्टोरीज़ बनाइए, बच्चे को सिखाइए और यकीन मानिए बच्चा बहुत आराम से सीखेगा। उम्मीद है ये वीडियो आपके लिए बहुत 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 ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। अगर थोड़ी सी भी हेल्पफुल रहे तो लाइक ज़रूर करिएगा, शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you.